ये आकाश्वाडी का प्रसारण है विविद्ध भारती संगीत सरिता पंडित विष्णु दिगंबर पलुसकर परंपरा आई ये सुने इस शुंखला की छठी कड़ी प्रस्तुत कर रहे हैं सुपरिजित शास्त्री गायक डॉक्टर विद्ध धर्व्याज पंडित विष्णु दिगंबर पलुसकर जी ने संगीत परचार प्रसार के लिए समूचे हिंदुस्थान वह नेपाल में भी भ्रमन किया अपने संगीत कार्य के प्रथम क्षेत्र के लिए उन्होंने पंजाब को चुना फिर धीरे धीरे उत्तर प्रदेश और फिर सारे भारत में उन्होंने अपने कार्य का विस्तार किया अपने संगीत प्रचार प्रसार के लिए उन्होंने श्री तुलसी रामायन का प्रचुर मात्रा में सहारा लिया तुलसी रामायन की चौपाईया दोहों को उन्होंने राग ताल बद्ध कर प्रस्तुत किया पारमपारिक पुरानी ख्याल रचनाए शुरंगारिक और उत्तान हुआ करती थी जिन्हें सभ्य समाज में नहीं प्रस्तुत किया जा सकता था ऐसे ख्यालों की स्वरा रचना कायम रखते हुए पंडित पलुसकर जी ने शब्द रचना तुलसी रामायन तथा संतों के अन्य वचनों से ली परणाम यह हुआ कि यह शास्तिरी राग संगित लोगों के घर घर में चला गया सुनिए पंडित नाराइंडराव व्यास जी का गाया राग बहार जिसमें संत वचन रचना रूप में प्रस्तुत है कोलक्या मुल्ना भजा राग विर्जामचु गल जयनना चरना हें हें हर करना पर आपियों है हाई, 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 सब्सक्राइब इत्त बाहीपर शीर भी लागे उत्त राजा संग रमना बजरगु विर शाम जुगन जनना बजरगु विर शाम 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 आमा हाँ चाम जुगन जनना इत तुलती उत पूझा पि राजे जुगन जनना इत तुलती उत पूझा पि राजे जुगन जननना इत भरना इत पूझा जननना जननना हाँ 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 जननना कर दो carbon कर देड में ए पजया चえーaks कर दो एम चेन में पर बम湯 पंडित विश्णु दिगंबर पलुसकरजी ने अपने कार्यों को मूर्त सुरुप देने के लिए तथा समाज में आधुनिक शिक्षा प्रणाली से संगित का प्रचार प्रसार करने के लिए सन 1901 में लाहोर में गांधर्व महाविद्याले इस संस्था की स्थापना की बाद में सन 1908 में इसकी एक शाखा के रूप में बंबई में भी गांधर्व महा विद्यलै की स्थापना की आगे कुछ समय पश्चात लाहौर की संस्था का कार्य कम होता चला गया और बंबई संस्था का कार्य विस्तारित होने लगा गानधर्व महाविद्यालाई का कार्य पूर्ण रूप से पंडित विश्नु दिगंबर पलुसकरजी के दर्शाय मार्ग के अनुसार ही चलता था दैनिक कार्य का प्रारंभ प्रार्थना से होता था पारंपारिक प्रार्थना जै जगदी शहरे इसको पंडित पलूसकरजी ने सुयोग्य राग ताल बद्ध किया जो वह स्वयम गाते थे और शिष्ष्चों से गवाते थे सुनिए पंडित नारांडराव व्यास और साथियों ने गाई यही प्रार्थना प्राव्रामाई गुल्साक्राथ प्राव्रामाई तस्मै सी घुर्वेन माई जया जगरी चाहदे जया जगरी चाहदे भक्त जनों का संकाट चिन में दूरक दे जो जावे पलपावे दुखा बिन सेमानका जया जगरी चाहदे सुखा संपति जगर आवे ए सुखा संपति जगर आवे कर्त मिचेतानका मात पिता तुम मेरे शरन गभू कि सती तुम बिन और न दूजा आतर दुजिसा के जगरी चाहदे जगरी चाहदे तुम अंतर जावी पारभ्रम पारमेष्वर तुम समके स्वावी तुम कृपा करुना के सादर तुम बालन करता आम मुरत करकावी तुम बालन करता जया जगरी चाहदे तुम हो एका अगोचर समके प्राणपदी तुम हो एका अगोचर समके प्राणपदी कि जबिध मिलों घुसाई तुम को मर्कुम दी दीन बंधू दुखा हरता तुम कृपा करता तुम मेरो आपने हाद उठावो गारपदो तेरो विशय विकार मिखावो पापारो देवा प्रणा भक्ति बढ़ावो इस प्रार्थना के साथ एक और प्रार्थना भी नियमित रूप से गाई जाती थी रचा प्रभू तुने यह ब्रम्हांड सारा गायक पंडित नारण रावजी व्यास और साथी आत्मा आत्मा भिरिजा मति सहचरा प्राना शरीड़ों जहाँ भूजादे विशयो पभोगरचना निद्रा समाःस्तिते संचार प्दयों प्रदक्षिन विडिहां तोत्रा निक अधिवांगिरों यद्यत्तर्मकरों नितत्तत्तिरों शंभो सवारादन्नों रचा प्रभूतों ने यह ब्रम्मान सारा प्रालों से ल्यारा प्रालों से ल्यारा तु भी सबसे ल्यारा रचा प्रभूतों ने यह ब्रम्मान सारा तु आप्रभूतों ने यह ब्रम्मान सारा धर्म दूद से माता तुम हमको पालों धर्म दूद से माता तुम हमको पालों देवों को नभीया का अपने बंदारा तु ही माई बंदू तु ही जगत जनने शकल जगत मेन तेदा बतारा रचा प्रभूतों ने यह ब्रम्मान सारा निमा कर प्रभूशीत विनती हमारी निमा कर प्रभूशीत विनती हमारी देवों दान भक्ती का अपने जिस्तारा तु ही माई बंदू तु ही जगत जनने तु ही माई बंदू तु ही जगत जनने शकल जगत मेन तेदा बतारा रच्या प्रभूतों ने यह ब्रम्मान सारा पंडित विश्नु दिगंबर पलुसकर परंपरा इस शुंखला की छटी कड़ी आज आपने सुनी प्रसुत कर रहे थे सुपरिचित शास्त्री गायक डॉक्टर विद्याधर व्यास अब आज का संगीत सरिता कारिक्रम समाप्थ हुआ विविद भारती के संग्रहाले से प्राप्त इस कारिक्रम की प्रसुत करता छाया गांगुली